जय हिंद साथियों, आज आप इस वीडियो में सीखेंगे ईद पर निबंध 20 लाइन हिंदी में। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ईद मुसलमान भाइयों का प्रमुख त्यौहार है। इस त्यौहार को ईद उल फितर के नाम से भी जाना जाता है। ईद का मतलब है फिर से और फितर का अर्थ है खाना पीना। यह त्यौहार भारत के अलावा कई देशों में धूमधाम से मनाया जाता है। यह त्यौहार रमज़ान के महीने की त्याग, तपस्या और व्रत के उपरांत आता है। रमज़ान का पूरा महीना व्रत का महीना होता है। दिन में ना कुछ खाता है ना पानी पीता है। सूर्यास्त से सूर्योदय के बीच ही खाया पिया जाता है। रमज़ान में स्वस्थ मुस्लिम लोग सूर्योदय से सूर्यास्त तक रोज़ा रखते हैं। सूर्यास्त के बाद नमाज़ पढ़कर रोज़ा खोला जाता है। रोज़ा खोलने को इफ्तार या इफ्तारी भी कहते हैं। ईद की तैयारी कई महीनों पहले से ही शुरू हो जाती है। ईद के दिन सभी के घरों में सेवइयाँ बनाई जाती हैं। इस त्यौहार में मस्जिदों को रोशनी से सजाया जाता है। इस दिन सभी लोग नए नए कपड़े पहनते हैं। सभी मुस्लिम लोग एक साथ ईदगाह में ईद की नमाज़ पढ़ते हैं। इस महीने में दिन में पाँच बार नमाज़ अदा किया जाता है। नमाज़ ख़त्म होने के बाद सभी एक दूसरे के गले मिलकर मुबारकबाद देते हैं। यह प्रेम और भाईचारे की भावना उत्पन्न करने वाला पर्व है। ईद का त्यौहार आपसी मिलन और भाईचारे का त्यौहार है। आप सभी को ईद की हार्दिक शुभकामनाएँ। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।